योगेनो श्रिपाल जी का जो समाजवाद है वहा है जिसकी लाठी उसकी भैंस यानि ये लठेट समाजवाद है इनका प्रोपिसर राम गोपाल यादो का समाजवाद वह पूजी बाद में बदल गया है सब धर्ती गोपाल की नुएडा से लेकर के फिरोजाबाद तक जो भी धर्ती दिखाई देती है समाजवादी पार्टी की सरकार में उस जमीन को उन्होंने या उनके सागिर्दोंने हत्याने में पोई गुरेज नहीं की और अखलेश जी का समाजवाद ते आउसरबादी समाजवाद है बैयोबेनो श्रिपाल जी के साथ क्या हुआ था हर वैक्ती समझता है पिसली वार तो कम से कम जस्वंत नगर नेता जी के नाती मिल गई अगली वार जस्वंत नगर भी नहीं मिलने वाली है उनको यह हर वैक्ती जानता है और जब भी समाजवादी पार्टी को चुनाव हारने होते दो काम जरूर कर लेते हैं एक तो पहाना कर लेते हैं पहले से ही प्रिष्ट फूमी बांद लेते हैं के साथ EPM में गड़ बड़ी है अरे उसी EPM में तो 2012 में आपकी सरकार बनी थी उसी EPM में इस प्रदेश में कई सांसद आपके जीते थे कैसे आप आरोप लगाते हैं कभी इलेक्शन कमिशन को दो सी ठहराने लगते हैं और कभी उसकी प्रिष्ट भूमी बांद करके अपने कार नामों को नहीं देखेंगे कुछ न कुछ बहाना बनाएंगे तो भाईयों बेनों आज मैं आप सब से कहना जाओंगा समाजवादी पार्टी के इस बहे कावे में आने कि आऊ सकता नहीं इनके पास जब भी चनाव हारना उता दो काम करेंगे एक आरोप प्रत्यारोप और दूसरा बैचारी डिंपल जी को चनाव लड़ा करके हराने के लिए भेज देते हैं फिरोजा बार्टी में नोने यहीं किया था और कम्मोज में भी यहीं किया था चनाव हारना है तो उनको आगे कर देते हैं